राहूल गांदी ये सारी चीजे नहीं समझ पाएं हमिजी एक मुद्दा जो आपके भी काफी करीब है CAA का मुद्दा आज कोट ने भी स्टे देने से इंकार कर दिया CAA के लिए तो इसको आप कैसे देखते हैं ये आपने जो है पारित बहुत पहले किया था इसको जो है अभी आपने नोटिफाई इतने दिनों बाद क्योंकि इतना गैप के बाद क्या चुनाओ आपके उसमें था ऐसा नहीं था राहूल जी CAA पारित होने के बाद देश में एक बड़ी गलत फहमी फैलाई गई और इतने में कोवीड आ गया हम डेमोक्रेटरिक कंट्री में है जब किसी सची चीज के लिए गलत फहमी फैलाई जाती है तो जो पार्टी इन पावर होती इसका दाइत्व होता है कि सचाई लोगों तक पहुंचाए एक ब्रमीत किया गया ओपोजिशन ने अपनी वाट बैंक जिवित करने के लिए वाट बैंक बनाने के लिए ब्रांती फिलाए गई कि CAA से इस देश की माइनोरिटी इसका विसेश करकर मुसलिम भाहियो बैनों का मताधीकार नागरितत्व छिन लिया जाएगा जबकि है उल्टा CAA से किसी का नागरिक्ता नहीं जाने वाला है CAA नागरिक्ता देने का कानून है सीख, बहुत, जैन, क्रिस्टन, हिंदू जो सारे भाई तीन देशों से प्रताडित होकर आए हैं वो सालों से यहां बैठे हैं उनके पास नागरिक्ता नहीं है उनके नाम से संपती नहीं खरी सकते, सरकारी नौकरी नहीं ले सकते किस प्रकार से इनका जिवोविन व्यतित होगा एक करोडों लोगों की परिशानी को कॉंग्रेस के पास इसका जवाब नहीं थे वो अपनी वाट बेंक की पोलिटिक्स में ही मस्गूल थे और पूरी ब्रांती फिलाई कि CAA थे देश से मुसलमानों की नागरिक्ता चली जाएगी मैं फिर से एक बार ने एक बार कर चुका हूँ, फिर से एक बार स्पश्चता करना चाहता हूँ इस देश के मुसलमानों को डरने की जरूरत नहीं है CAA नागरिक्ता लेने का कानून ही नहीं है नागरिक्ता देने का कारून है और जहां तक CAA का सवाल है एक कॉंग्रेस के आजादी के वक महात्मा गांदी, जवाला नेलू, मौलाना आजाद, सरदार पटेल, रादिन्र बाबू सबका वादा था कि जो पाकिस्तान, बांगलादेश और अफगानिस्तान से आएंगे वो सारे सरनार्थियों को हम नागरिक्ता देंगे वो वादा कॉंग्रेस पार्टी ने पुरा नहीं किया वो वादा हम पुरा करें वो एक प्रकार से नहरू लियाकत पैक्ट का इंप्लिमेंटेंशन है मगर राहूल जी का ये सारे अित्यासिक डोक्यूमेंट से लेना देना है नहीं वो चीट पढ़कर बोलने वाले नेता है चीट में इतनी सारी बाते आती नहीं केजरिवाल जी, ममता जी, राहूल जी सबका कहना ये है कि जब देश में खुदी नौकरी और खाने पिने की इतनी समस्याएं हैं तो जब इतने घुसपैटिय और आ जाएंगे तो इनको हम लोग नौकरियां का से ले हैं ये घुसपैटिय नहीं है क्यों जीबान जुबान सिल जाती है इसलिए सुल जाती है कि आप अपनी वर्ट बैंक को हट करें सरनार्थी जो होता है वो प्रताडीत होकर यहां अभी मैं आपको बताता हूँ अफगानिस्तान में निजाम मदला सारे लोग इनसीकुरिटी फिल करें हर सीख भाई बेंड का इस देश पर इतना ही अधिकार है जितना मेरा और आपका हर हिंदू भाई बेंड का इतना ही अधिकार है जितना मेरा और आपका है इसको घुस पेठी करार देना ठीक नहीं है और जहां तक नौकरियों का सवाल है वो पहले से यहां रह रहे आज रही रहे हैं कहां लोड डालने का सवाल और केजरिवाल कहते हैं क्या खाएंगे केजरिवाल जी आपको अगर प्रॉब्लेम है तो पांच किलो अरजी कर तो आपको भी दे देंगे आपको अफती मैं मोदी जी हरेक को पांच किलो ना दे रहे हैं ये सारे लोग यहीं रह रहे हैं कहां नहीं कोई व्यवस्ता करने इनको अधिकरूत नागरिक बनाना है उनको सनमान देना है उनको अपना मानना है इसको इस भूमी का हिस्सा बनाना है जो उनका अधिकार है और इस तरह से देश क को बांटने की बातें नहीं करने चाहिए यूएस स्टेट डिपार्टमेंट और यूएस अंबैसेडर ने भी सी ए पर टिपणी किया क्या कुछ कहना चाहेंगे उसके बारे मैं मानता हूं कि उनको पूरी तथ्य की जानकारीने होगी भारत सरकार का विदेश मिभाग अभी कुछ खबर आ रहे है कि चाइनीज मिलिटरी ने कुछ दिनों पहले कहा कि अरुनाचल प्रदेश जो है उनका एक अभिन नांक है इसको आप कैसे देखते हैं जवाला नहरू के समय से कह रहे हैं और बहुत बड़ा हिस्सा वो उस वक्त हडब भी कर गए तो मेरा तो भारत की जनता को वादा है अमिजी एक सीय से रिलेटेट सवाल है और आपने भी पहले इसकी बात की हुई है कि ये क्रोनालोजी की बात हुई थी कि सीय के बाद नर्सी आएगा नर्सी की बात आजकल कम हो रही है क्या इसको यह माना जाय कि इस मैनिफेस्टों में यह मंत्री थे तब गवर्मेंट कंटिनेस प्रोसेस होती है हमने इसको आके बढ़ाये मगर सीय का जो कानून है इसके अंदर कहीं एनर्सी का प्रोविजन नहीं है कहीं एनर्सी के जिन्स भी नहीं है क्रूपिया देश की माइनोरिटी को डराना बंद करिये पश्टता से तक तक गीता नहीं जा सकती और ऐवास्ता रिकता है नहीं पर एनर्सी क्या बज़ेपी के मैनेफेस्टों में होगा अगले टर्म में इसको देखेंगे अब मैं तो Manifesto Committee में अभी धाब कोई आया नहीं है, जब Parliamentary Board के सामने आएगा तब देखेंगे, परन्तु मैं इस मन्त से इसकी गोशना भी नहीं कर सकता, परन्तु मैं इतना स्पष्ट कर देना चाहतूं, अभी देश के सामने CAA का कानून है, जिसमें NRC के कोई वाइरस नही क्या कहते हैं, इस पिछले आपका जो पांच साल का कारिकाल रहा, उसमें आप लोग ने बहुत बड़े काम किये, 370, अभी CAA की हम लोग बात कर रहे थे, एक युनिफर्म सिविल कोट की भी बात हुई है, और इसको आपने जो है उतुरा खंड के गवर्मेंट के उसके अगले पांच साल में ये एक बड़ा मुद्दा रहेगा भारफी जन्ता पार्टी का, आपके मैनिफेस्टो आपने कहा कि अभी आप नहीं बता सकते, मगर आप कंटिनूर। यूसी सी, लोक भोग्य बासा में कॉमन सिविल कोल, ये आज से हमारा मुद्दा नहीं है, 1950 से हमारा मुद्दा है, इसके लिए मेरी पार्टी ने अंदोलन किया है, जन्सन था तब से करा है, और हम इससे हट नहीं सकते हैं, हम मानते हैं कि पंथ निर्पेक्स देश में सभी के लिए एक कानून होना चाहिए, इसमें किसी से कोई बत को, और हम इस बात को जनता के सामने मुखरता के साथ रखेंगे, उत्राखन सरकार UCC लेकर आई हैं, और इस UCC पर इसकी अब सोस्यल, लीगल, जुडिस्यल, सभी प्रकार की स्कूरूटिनी होगी, और उसके बाद म कोई एक कौमन मद भी बनेगा देश का, परन्तु UCC भारती जनता पार्टी का देश की जनता को वादा है, हिंदू हो, मुस्लिम हो, सीख हो, इसाई हो, बाउध हो, इस सभी ने एक कानून से चीना चाहिए, धार्मिक स्वतनत्रता में कोई रखेंगे,